जय हिंद साथियों, स्वागत करता हूं आप सभी का Crazy GkTrick channel पर। 29 March 2023 के इंपॉर्टेंट Daily Current Affairs आइए देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने रहा, हाल ही में किसने राष्ट्रीय रेबीज नियंत्रण कार्यक्रम लॉन्च किया है? Recently who has launch national rabies control programme? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है केंद्र सरकार। सेंट्रल गवर्नमेंट ने हाल ही में राष्ट्रीय रेबीज नियंत्रण कार्यक्रम को लॉन्च किया है। अब आइए डिटेल में समझते हैं क्या उद्देश्य है इस कार्यक्रम का। इमेज में आप देख पा रहे हैं ये भारत के प्रेजेंट में स्वास्थ्य मंत्री हैं, इनका नाम है मनसुख मंडाविया जी। इसके अलावा इनके पास रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय भी है। दोनों मंत्रालय ये अकेले संभाल रहे हैं। दोस्तों रेबीज की बात आई है तो पहले मैं आपको डिटेल में समझाता हूं रेबीज क्या होता है। अगर आपसे पूछा जाए कि रेबीज किसकी वजह से होता है तो रेबीज एक वायरस डिसीज है, यानी वायरस के कारण होता है रेबीज। पहली बात आपको यह समझनी है। अब दोस्तों रेबीज कैसे फैलता है, तो जो भी पीड़ित जानवर है जैसे कि कुत्ता, बिल्ली, बंदर, इनके जो सलाइवा होता है वहां पर रेबीज वायरस मौजूद होता है। इसका यह मतलब हुआ रेबीज रेबीज वायरस की वजह से होता है। जो भी यहाँ पे जानवर मैंने आपको बताए, कुत्ता, बिल्ली, बंदर, ये सारे अगर आपको काटते हैं तो आपको रेबीज हो सकता है। ज्यादातर जो रेबीज के केसेस देखे गए हैं वो डॉग के काटने की वजह से होते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा वर्ल्ड रेबीज डे के बारे में, कब मनाया जाता है। हर साल 28 सितंबर को वर्ल्ड रेबीज डे मनाया जाता है। रेबीज वायरस बीमारियों के प्रभाव और उसको रोकने के तरीकों के बारे में लोगों को अवेयरनेस बढ़ाने के लिए हर साल 28 सितंबर को यह दिवस मनाया जाता है। दोस्तों अब ये क्यों मनाया जाता है 28 सितंबर को, ये भी मैं आपको बताता हूं। दोस्तों लुइस पाश्चर का नाम आपको याद रखना है। लुइस पाश्चर ने रेबीज के टीके का इन्वेंशन किया था और इनकी पुण्यतिथि के उपलक्ष्य पर 28 सितंबर को हर साल वर्ल्ड रेबीज डे मनाया जाता है। अब 2022 में इसकी थीम आपसे पूछी जा सकती है, तो थीम है rabies one health zero death. आपको क्या याद रखना है, वन हेल्थ जीरो डेथ। दोस्तों जितनी भी मौतें होती हैं पूरे दुनिया में रेबीज के कारण, तो 33% भारत का कंट्रीब्यूशन है रेबीज की वजह से। आप सभी देख रहे हैं 29 March 2023 के इंपॉर्टेंट Daily Current Affairs. अब मैं फिट एंड फाइन हूं, कभी कभार प्रॉब्लम हो जाती है, आपका कंटेंट बनाते बनाते जागना पड़ता है, तो उस वजह से नींद कल कम ली थी, शायद उसका प्रभाव थोड़े समय के लिए क्लास में आपको देखने को मिला है। बहुत सारे मैसेज आए और आप लोगों के मैसेज का रिप्लाई मैं कर रहा हूं, मैं मस्त हूं एकदम, छोटी मोटी दिक्कतें होती रहती हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको ये जो क्लास है हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में मिलती है। और दोस्तों भारत का कोई भी ऐसा एग्जाम नहीं जहां से ये करंट अफेयर्स नहीं पूछी जाती। मैं आपके लाइफ का केवल 30 मिनट्स लेता हूं जहां पे आपको करंट अफेयर्स के साथ जीएस भी पूरा कंप्लीट करवा देता हूं एक ही क्लास के अंदर। तो दोस्तों आइए चलते हैं आगे।
विरासत से तय नहीं होंगे सियासत के फैसले, विरासत से तय नहीं होंगे सियासत के फैसले, ये तो उड़ान तय करेगी आसमान किसका है। तो दोस्तों उड़ान का मतलब है आपका हार्डवर्क, आपका आत्मविश्वास। कितनी ऊपर आप जाओगे, जितनी ऊपर जाओगे आसमान भी आपका होगा। मेहनत करने से मत डरो, कभी मत डरो। लाइफ तो हमेशा रिस्क पे है, तो डर किस बात का? आपको क्या पता है कि आपकी लाइफ परमानेंट है? नहीं, आप भूल में हैं। आपने यहाँ पे परमानेंट रजिस्ट्री नहीं कराई है। कुछ भी हो सकता है किसी समय, तो बेहतर है एक जिंदगी मिली है तो चलो कुछ करके दिखाते हैं। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू को। केरल का सर्वोच्च नागरिक सम्मान घोषित किया गया, इसको बोलते हैं केरल ज्योति। तो केरल ज्योति पहली बार किसे मिला है? तो केरल का सबसे हाईएस्ट पुरस्कार कौन सा है? यह है केरल ज्योति, और मिला है एम टी वासुदेवन नायर को। किसे मिला है? एम टी वासुदेवन नायर को। अब आप नाम ऐसे याद रख सकते हैं, ज्योति लिखा हुआ है तो आप लोग डेली ज्योति जलाते होंगे ना अपने वासुदेव के पास। वासुदेव मतलब हमारे कान्हा जी, कृष्ण जी, तो वासुदेव जी के पास आपको ज्योति जलानी है, डेली जलाते होंगे। अब ऐसे दिमाग में आपको बनाना है तो आपको नाम याद आ जाएगा। यहां पर आप देख पा रहे हैं वासुदेवन नायर जी को, ठीक है, इन्हें मिला है केरल ज्योति पुरस्कार। दोस्तों जो पुरस्कार होता है केरल में, इसे तीन कैटेगरी में बांटा गया है, तीन श्रेणी में बांटा गया है। पहला केरल ज्योति है, दूसरा, दूसरा केरल प्रभा है और तीसरा है केरल श्री। ये तीन कैटेगरी है। मैं आपको तीनों कैटेगरी बता रहा हूं। केरल ज्योति है एम टी वासुदेवन नायर को मिला है। अब बात करेंगे केरल प्रभा की, तो केरल प्रभा मिला है एक्टर मम्मूटी को, पूर्व सिविल सेवा अधिकारी टी माधव मेनन को और लेखक ओम चेरी एन एन पिल्लई को केरल प्रभा मिला है। केरल श्री किसे मिला है? बायोलॉजिस्ट सत्यभामा दास बीजू, जादूगर गोपीनाथ मुथुकड़, उद्योगपति कोचोसेफ चित्तीलपल्ली और गायिका वैकोम विजयलक्ष्मी को मिला है केरल श्री। याद रहेगा। वासुदेव नायर को यह पुरस्कार क्यों मिला है, आइए समझते हैं। तो फ्रेंड्स, ये मलयालम भाषा के विख्यात साहित्यकार हैं, लिटरेचर हैं और इनके साहित्य के क्षेत्र के लिए इन्हें केरल ज्योति पुरस्कार मिला है। इसके अलावा ज्ञानपीठ पुरस्कार भी ये जीत चुके हैं। आइए देखते हैं question number three. PM Modi ji ने Whitefield K R Puram metro line का उद्घाटन किस राज्य में किया है? Prime Minister Narendra Modi has inaugurated Whitefield K R Puram metro line in which state? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है कर्नाटक राज्य। कर्नाटक राज्य में इसका उद्घाटन किया गया है Whitefield K R Puram metro line का। यहां पर आप इमेज में देख पा रहे हैं, ये वो इमेज है जहां पे नरेंद्र मोदी जी इनॉग्रेशन के समय मौजूद थे।
दोस्तों, पीएम मोदी जी ने बेंगलुरु में व्हाइट फील्ड के आर पुरम मेट्रो लाइन का उद्घाटन किया है। दोस्तों, ये जो परियोजना है इसमें लगभग बयालीस सौ करोड़ रुपए की लागत आई है। ये जो व्हाइट फील्ड और के आर पुरम के बीच में जो यात्रा है इस परियोजना की वजह से कम हो जाएगी, बाईस मिनट तक कम समय लगेगा और इससे डेढ़ लाख यात्रियों की बढ़ने की उम्मीद है। इस प्रोजेक्ट की लंबाई है तेरह दशमलव इकहत्तर किलोमीटर और यहाँ पे बारह स्टेशन बनाए गए हैं। दोस्तों, अब मैं आपको मेट्रो लाइन से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न बता देता हूं। अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे लंबी जो लाइन है मेट्रो लाइन किस की है, तो दिल्ली शहर की है, तीन सौ अड़तालीस किलोमीटर। बेंगलुरु में यहां पर देखें आप, बेंगलुरु की बहुत कम लेंथ है और हैदराबाद यहाँ पे सड़सठ किलोमीटर। तो ये लाइन है, बेंगलुरु मेट्रो जो है दिल्ली के बाद दूसरा सबसे बड़ा नेटवर्क है। कर्नाटक राज्य के करंट अफेयर्स को देखते हैं। अभी मैंने आपको सागर परिक्रमा कार्यक्रम के बारे में बताया था। तो सागर कार्यक्रम जो है, परिक्रमा कार्यक्रम जो है, इसका उद्देश्य है फिशरीज के प्रोडक्शन में, एनिमल हस्बेंड्री में, डेयरी फार्मिंग में। तो ये है मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्रालय के द्वारा घोषित हुई ताकि मत्स्य पालन ज्यादा से ज्यादा किया जा सके। अभी हाल ही में मैंने आपको बताया था पीएम मोदी जी ने कर्नाटक राज्य के कहां पर, हुबली में श्री सिद्धारूढ़ रेलवे स्टेशन पर भारत का डेढ़ किलोमीटर, दुनिया का आप कहे भारत का कह रहा हूं, सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म भारत को समर्पित किया है। आइए देखते हैं किस देश की पुरुष और महिला टीम ने एशियाई खो खो चैंपियनशिप को जीता है। Which country's man and women team has won the Asian Kho Kho championship? तो फ्रेंड्स आपको याद रखना है भारत। भारत की पुरुष और महिला टीम ने एशियाई खो खो चैंपियनशिप को जीत लिया है। खो खो में तो हम अपने बेस्ट हैं। खो खो में नौ खिलाड़ी होते हैं, मैंने आपको बताया था। तो दोनों कैटेगरी में भारत इसका विजेता बना है। अब देखिए इसको मैं बताता हूं ये खिताब कहां पर हुआ है, आपको याद रखना है असम राज्य में। असम में कहां पर? तमुलपुर में इसका आयोजन किया गया है। महिला कैटेगरी में भारत ने नेपाल को हराया है एक पारी और तैंतीस अंकों से। पुरुष वर्ग में भारत ने नेपाल को हराया है, पारी और छह अंकों से हराया है और दोनों कैटेगरी में अपना नाम रोशन कर लिया है। दोस्तों इस आयोजन में टोटल सोलह टीमें शामिल थी और पुरुषों और महिलाओं की दोनों टीमें शामिल थी। बहुत सारे देशों ने भाग लिया, जैसे श्रीलंका, नेपाल, सिंगापुर, ईरान, मलेशिया, ये देश हैं जिन्होंने पार्टिसिपेट किया है। दोस्तों असम राज्य से रिलेटेड करंट अफेयर्स आपको याद होगा, मैंने आपको लाइफ के बारे में बताया था। लाइफ क्या है? Mission lifestyle for environment. Environment के लिए लाइफ स्कीम स्टार्ट की गई है असम के चीफ मिनिस्टर हिमंत बिस्वा शर्मा जी के द्वारा असम में। अभी हाल ही में डॉक्टर तपन सैकिया को राज्य का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार मिला है। पिछले वर्ष रतन टाटा जी को दिया गया था, ठीक है। असम वैभव से सम्मानित करने का अभी निर्णय लिया गया है, ठीक है।
चलिए दोस्तों, आज की नॉलेज की फैक्ट्री में मैं आपको न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग के बारे में बताने वाला हूं। यहां पर आप देख पा रहे हैं, ये नई पार्लियामेंट की बिल्डिंग आप देख पा रहे हैं, ठीक है। तो नई पार्लियामेंट बिल्डिंग से रिलेटेड बहुत सारे प्रश्न पूछे जा सकते हैं, तो चलिए आइए देखते हैं। तो जो न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग है इसके बारे में मैं आपको सबसे पहले ये बताऊं कि इसकी आधारशिला कब रखी गई, 10 दिसंबर 2020 को। इसका निर्माण सेंट्रल विस्टा परियोजना के तहत किया जा रहा है। 2022 तक इसे पूरा करना था, लेकिन आप सभी को पता है कोविड की वजह से और भी बहुत सारी प्रॉब्लम आई, 2026 तक अभी पूरा होगा। दोस्तों नया जो संसद भवन है इसका निर्माण कौन कर रहा है? टाटा प्रोजेक्ट लिमिटेड के द्वारा आठ सौ इकसठ दशमलव नब्बे करोड़ रुपए में यह प्रोजेक्ट लिया गया है। दोस्तों इसकी डिजाइनिंग कौन कर रहा है? HCP design and planning company ने इसकी डिजाइनिंग की है। और इसका जो शेप आप देखेंगे तो एक ट्रायंगुलर शेप्ड है, जिसका एरिया है कितना बड़ा है देख पा रहे हैं, चौसठ हजार पांच सौ वर्ग मीटर है ये, ठीक है। दोस्तों नया संसद भवन से रिलेटेड और इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपसे पूछे जा सकता है, अगर ज्वाइंट सेशन होता है, आर्टिकल 108 में ज्वाइंट सेशन का प्रावधान है, यहां पर 1224 लोग एक साथ बैठ सकते हैं। देखिए एट, एट हंड्रेड एट्टी एट लोकसभा से होंगे नए संसद भवन में, आने वाले 2026 के बाद सीटें बढ़ेंगी, तो उसको देखते हुए इसे तैयार किया गया है, इसी वजह से इसे थोड़ा बड़ा बनाया गया है। और तीन सौ चौरासी सदस्य राज्यसभा से होंगे, 384, आप दोनों को जोड़ेंगे तो 1224 आ जाएगा। अभी आपको एक इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स आपको और भी याद रखना है। यहां पर आप देख पा रहे हैं इस इमेज को, तो ये जो इमेज है अशोक स्तंभ की है, जो कि साढ़े छह मीटर ऊंची है। 11 जुलाई 2022 को इसका इनॉग्रेशन पीएम नरेंद्र मोदी जी ने किया है। इसका टोटल जो वेट है 9500 किलोग्राम है। क्लियर है? आगे बढ़ूं, चलिए। कौन सा देश ब्रिक्स न्यू डेवलपमेंट बैंक में शामिल हुआ है? तो कौन सा देश है जो न्यू डेवलपमेंट बैंक में शामिल हुआ है? यह है इजिप्ट। इजिप्ट को एनडीबी का सदस्य बनाया गया है। किसे बनाया गया है? एनडीबी का। न्यू डेवलपमेंट बैंक ब्रिक्स के द्वारा स्थापित किया गया है। दोस्तों मिस्र को 20 फरवरी को एनडीबी का सदस्य बना दिया गया था। अब इसकी ऑफिशियल सूचना जारी कर दी गई है और मार्च में शामिल हो गया है। एनडीबी के बारे में हमने पहले भी चर्चा की थी, फिर से मैं आपको बता देता हूं। 2014 में इसकी स्थापना हुई थी ब्राजील के फोर्टालेजा में, जब छठवां ब्रिक्स सम्मेलन हो रहा था। दोस्तों अभी आपको एक और इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स मैंने आपको बताया था कि एनडीबी के अध्यक्ष बनाए गए हैं, इनका नाम है डिल्मा रूसेफ, जो कि ब्राजील की पूर्व राष्ट्रपति थी, ये नई प्रमुख बनी है। इसका हेडक्वार्टर शंघाई चीन में है और इसका जो मकसद है जितने भी मेंबर्स हैं उन सभी को विकास के लिए बढ़ावा देना, उनका इकोनॉमिक डेवलपमेंट करना।
Foundation of SAARC writers and literature ने किसे साहित्यिक पुरस्कार से सम्मानित किया है? Who has been honoured with the literary award by the Foundation of SAARC Writers and Literature? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है शेख मुजीबुर रहमान। शेख मुजीबुर रहमान को foundation of SAARC writers and literature ने साहित्यिक पुरस्कार से सम्मानित किया है। देखिए शेख मुजीबुर रहमान को बंगबंधु के नाम से भी जाना जाता है, आपको याद रखना है। दोस्तों अब आखिर इन्होंने किसका लेखन किया है तो आपको यह भी याद रखना है, trilogy unfinished memoirs, the prison diaries और द न्यू चाइना 1952 के लिए इन्हें सम्मानित किया गया है। अब दोस्तों यहाँ पे मैंने बात की है फोसवॉल की, जिसे हम बोलते हैं SAARC writers and literature foundation. SAARC writers, इनके बारे में मैं आपको बता देता हूं। 1987 में इसकी स्थापना की गई। यह एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है। इसका काम होता है रीजनल कोऑपरेशन को बढ़ाना और सार्क कंट्रीज के बीच में कल्चरल एक्सचेंज करना, ठीक है। कैसे? With the help of literature, with the help of art, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे बात सार्क की भी की है, तो सार्क जो है 1985 में स्थापित किया गया, 1985 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? काठमांडू नेपाल में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। अब दोस्तों यहां पर आपको समझना है, यहां पर देखिए इसका जो उद्देश्य रहा है वो ये है कि जो दक्षिण एशिया में रहने वाले लोग हैं उनकी क्वालिटी को सुधारना, आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से, कल्चरल रूप से, टेक्निकल रूप से, साइंटिफिक रूप से उनके विकास में बढ़ावा देना। देखिए अभी प्रेजेंट में 8 मेंबर हैं। एमबीबीएस पेन आपको याद रखना, ट्रिक बनाई है, तो एम फॉर यहां पर आपको याद रखना है Maldives, B for Bhutan, B for Bangladesh, S for Sri Lanka, P for Pakistan, A for Afghanistan, I for India, N for Nepal. 8 देश इसमें शामिल हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, किस नेशनल पार्क में एक चीते की किडनी की बीमारी से मौत हो गई है? In which national park का cheetah has died of kidney disease? तो फ्रेंड्स आपको याद रखना है कूनो नेशनल पार्क। क्या इसका उत्तर है? कूनो नेशनल पार्क में ये चीता था और इसका नाम शाशा है। किडनी की बीमारी की वजह से शाशा की मौत हो गई है। आपको यदि याद होगा मैंने आपको करंट अफेयर्स में बताया था कि लास्ट ईयर नमीबिया से इन्हें लाया गया था और नमीबिया से एक जो शाशा नाम का चीता था इसकी 27 मार्च को मौत हो गई। और साशा जो है फ्रेंड्स, वन सेकेंड, ठीक है, चलिए देखिए शाशा की बात करें तो 17 सितंबर 2022 को एमपी के कूनो नेशनल पार्क में इन्हें ट्रांसफर किया गया। आठ चीतों में से एक चीता है और ये जो मादा चीता है साढ़े चार साल की थी, इसका निधन हो गया, निधन कह रहा हूँ, इसकी डेथ हो गई है। और एक्चुअली क्रिएटिन लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ गया था जिसकी वजह से किडनी जो है खराब हो गई है। और 17 दिसंबर सितंबर 2022 को पांच मादा और तीन नर को लाया गया था प्रोजेक्ट चीता के तहत। ठीक है, चलिए धनुष लोगनाथन और जोशना साबर ने आईडब्ल्यूएफ विश्व युवा चैंपियनशिप में कौन सा मेडल जीता है? तो धनुष लोगनाथन और जोशना साबर ने गोल्ड मेडल जीता है। कौन सा मेडल जीता है? गोल्ड मेडल इन दोनों ने जीता है। दोस्तों ये जो इंडियन वेट लिफ्टर्स हैं, आपको ये बात याद रखना है, धनुष लोगनाथन और जोशना साबर दोनों इंडियन वेट लिफ्टर्स हैं। अब ये जो चैंपियनशिप है कहां पर हो रही है? अल्बानिया में हो रही है। अल्बानिया में कहां पर हो रही है? डूरेस में हो रही है। 14 इयर्स के हैं जोशना और महिला कैटेगरी में 40 केजी वेट कैटेगरी में इन्होंने कांस्य पदक जीता है। सॉरी मैंने शायद आपको गोल्ड बता दिया, ओ ये ब्रॉन्ज आप याद रखिए, वो मुझे गोल्ड बार बार याद आ रहा है, हाँ सॉरी मैंने गलत टिक कर दिया था आपको, आप इसे ब्रॉन्ज याद रखिएगा। तो फ्रेंड्स कल अभी देखिए क्या हुआ है कि बहुत सारी जो चीज़ें याद आ रही हैं वो किसकी याद आ रही हैं, अभी हमारे मुक्केबाजी चैंपियनशिप भी हो रही है ना, महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप, तो गोल्ड गोल्ड चल रहा है, इसका सही आंसर ब्रॉन्ज होगा। ठीक है, तो इन दोनों को ब्रॉन्ज मेडल मिला है। 16 वर्ष के धनुष और पुरुषों की 49 वेट कैटेगरी में इन्हें भी ब्रॉन्ज मेडल मिला है। अब दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे आईडब्ल्यूएफ की, तो जो आईडब्ल्यूएफ है वर्ल्ड यूथ चैंपियनशिप है, 13 से 17 साल के एथलीटों के लिए है। और आपको याद रखना है इसका हेडक्वार्टर कहां पर, हंगरी में। हंगरी की कैपिटल बुडापेस्ट में इसका हेडक्वार्टर है। हर साल इस प्रतियोगिता का आयोजन किया जाता है। नेक्स्ट है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, हाल ही में घोड़े यात्रा त्योहार किस देश में मनाया गया? आपको बहुत अच्छा लगेगा इसके बारे में जान करके, तो आइए जानते हैं। तो फ्रेंड्स नेपाल, इसका सही उत्तर क्या है? नेपाल। नेपाल में घोड़े यात्रा त्योहार मनाया गया। ठीक है, इसमें एक जो घोड़ा होता है उसे पूरे जगह पे रोटेट किया जाता है, पूरे शहर पे इसको घुमाया जाता है। तो नेपाल का घोड़ों का त्योहार है जिसे हम बोलते हैं घोड़े यात्रा। और नेपाल में जगह है जिसे हम बोलते हैं ललितपुर, एक प्राचीन शहर है ललितपुर। यहां पर जो इस फेस्टिवल को मनाया जाता है, स्टार्टिंग किसके द्वारा की गई थी? मल्ला शासन। मल्ला शासन यहां पर 13 से लेकर 18वीं शताब्दी तक था और घोड़े यात्रा उत्सव मनाया जाता है। दोस्तों ललितपुर के घोड़े यात्रा जो है काठमांडू से अलग है, क्योंकि इसमें एक जो अकेला घोड़ा होता है, जैसा मैंने आपको बताया, पूरे शहर का चक्कर लगाता है। क्लियर है?
अब दोस्तों सवाल ये उठता है, why it is celebrated? So it is celebrated in ancient times in the victory of demon. एक राक्षस था, उस राक्षस का नाम है गुरु मापा। उस राक्षस के विजय पर इस उत्सव को मनाया जाता है। इस दिन बाल कुमारी और भोला गणेश मंदिर के बीच तीन बार घोड़ा सवार होता है। क्लियर है, आपको याद रहेगा। चलिए, रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के नए मुख्य वित्तीय अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया? Who has been appointed as the new chief financial officer of Reliance Industries Limited? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है श्रीकांत वेंकटचारी। क्या नाम है? श्रीकांत वेंकटचारी को रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड का नया फाइनेंशियल ऑफिसर बनाया गया है। यहां पर आप इमेज में देख पा रहे हैं श्रीकांत वेंकटचारी की। दोस्तों मैं आपको बता दूं रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के बारे में, तो ये एक प्रकार की भारत की क्या है, मल्टीनेशनल कंपनी है। दुनिया भर में इसके अलग-अलग ब्रांचेस है, इन्होंने बहुत जगह निवेश किया है। जैसे आप इन्हें एनर्जी में देखेंगे, आप इन्हें क्लॉथिंग में देखेंगे, आप इन्हें पेट्रोकेमिकल में देखेंगे, आप इन्हें नेचुरल रिसोर्सेस में देखेंगे, और टेली, ऐसा कोई क्षेत्र नहीं जहां पर इनका इन्वेस्टमेंट नहीं। इसकी शुरुआत की थी धीरूभाई अंबानी जी ने 1966 में, और जिसका हेडक्वार्टर कहां पर है? मुंबई, महाराष्ट्र में। दोस्तों यहां पे हमारा करंट अफेयर्स हो जाता है खत्म, और आपका जो ट्रिपल आर सीरीज है जिसे हम बोलते हैं repeat recall revise current affairs, उसे यहां पर हम डिस्कस करने वाले हैं 2022 के महत्वपूर्ण प्रश्नों को। Where has UNESCO India Africa hackathon 2020 been inaugurated? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है नोएडा। मुख्यमंत्री शिक्षा पुरस्कार योजना किस राज्य में शुरू की गई है? शिक्षा पुरस्कार योजना ओडिशा राज्य में स्टार्ट की गई। सेबेस्टियन बेटल किससे संबंधित है जिन्होंने संन्यास की घोषणा की है? तो आपको याद रखना फॉर्मूला वन से इनका संबंध है। जंबो ट्रेल्स किस टाइगर रिजर्व में लॉन्च किया गया? कहां पे लॉन्च किया गया? अन्नामलाई टाइगर रिजर्व में। Who has won the title of 72 Inter Services Volleyball Championship? तो बहत्तरवीं इंटर सर्विसेज वॉलीबॉल चैंपियनशिप को आर्मी रेड टीम ने जीता है। दोस्तों कल के करंट अफेयर्स का आपका होगा टेस्ट। आइए शुरू करते हैं, देखते हैं आपको कितना याद है, उसे रिवाइज करते हैं। Who has won the title of Women's Premier League? तो पहला women's premier league Mumbai Indians ने जीता है। हरमनप्रीत कौर इनकी कौन है? कैप्टन। मिर्गी जागरूकता का बैगनी दिवस कब मनाया जाता है? 26 मार्च को मनाया गया। विश्व महिला मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 में निखत जरीन और लवलीना बोरगोहेन ने कौन सा मेडल जीता है? दोनों ने गोल्ड मेडल जीता है। A matter of the heart education India इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो कल आपको बताया था Anurag Behar. Call before you dig app इसको किसने लॉन्च किया है? तो call before you dig app को नरेंद्र मोदी जी ने लॉन्च किया है।
An exercise called Vayu Prahar has been organized between Indian Air Force and whom? तो भारतीय सेना और भारतीय वायुसेना के बीच में। उत्तराखंड के किस स्थान पर स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी खोला जाएगा? हल्द्वानी में। कहां पर? हल्द्वानी में। अरावली ग्रीन वॉल प्रोजेक्ट का उद्घाटन किसने किया है? तो इसे भारत के पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव जी ने स्टार्ट किया है। मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना किस राज्य में शुरू की गई है? छत्तीसगढ़ राज्य में। पांच एकड़ से कम भूमि है आपके पास तो आपको मिलेगा पूरा फाइनेंशियल असिस्टेंस। किस सरकारी बैंक ने रूस के प्रोजेक्ट में अपनी हिस्सेदारी एसबीआई को बेच दी है? तो केनरा बैंक ने इसे बेच दिया है। दोस्तों आज के ल्यूसेंट स्टैटिक जीके के पिटारे में एक और बहुत अच्छा इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर के आया हूं जो हर एग्जाम के लिए बहुत जरूरी है और आपको जानना भी चाहिए। आज हम बात करेंगे न्यूज़पेपर, उसके जहां पे वो पब्लिश किया जाता है उसे हम यहां पर जानने वाले हैं। सबसे पहले बात करेंगे द टाइम्स। मैं यहां पे टाइम्स ऑफ इंडिया नहीं बोल रहा हूं, द टाइम्स लंदन में प्रकाशित होता है। डेली मिरर ये भी लंदन में प्रकाशित होता है, ठीक है। ली फिगारो ये कहां पे होता है? पेरिस पे होता है। इजेवेस्तिया ये कहां पर होता है? रूस, मास्को में। नेक्स्ट है डॉन, तो आपको पता है डॉन छुपा भी है पाकिस्तान में, और कराची कहां पर है? पाकिस्तान में। द आइलैंड, तो आपको पता है श्रीलंका, श्रीलंका में है कोलंबो, और श्रीलंका क्या है? आइलैंड है। ईस्टर्न सन, तो यह सिंगापुर, अगर आप देखें तो सबसे पहले जो ईस्टर्न साइड है वहीं पे सूर्य आता है, तो सिंगापुर आपको एक जगह याद रखना है। अल अहरम ये है काहिरा, ठीक है। नेक्स्ट है मार्डेका, मार्डेका कहां से प्रकाशित होता है? जकार्ता इंडोनेशिया से। वॉशिंगटन पोस्ट यूएसए वॉशिंगटन से। द हिंदू चेन्नई से। स्टार का प्रकाशन जोहान्सबर्ग से होता है। गार्जियन ये आपको याद रखना है London. Daily Mail, Daily Mirror आपको बताया था मैंने, डेली मेल भी लंदन। प्रावदा, प्रावदा एक रशियन जो शब्द है मास्को। डेली न्यूज ये है न्यूयॉर्क, ठीक है। इंपॉर्टेंट है ये, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको सारे बता दिए। दोस्तों यहां पर अब मैं एक और टॉपिक को लेकर के आया हूं जिसे हम बोलते हैं अंतरराष्ट्रीय सीमाएं, जिसे हम बोलते हैं इंटरनेशनल बाउंड्रीज। तो यहां पर मैप में आप देख भी सकते हो, भारत और चाइना के बीच में सबको पता है मैकमोहन रेखा है, ठीक है। भारत और पाकिस्तान के बीच में यहां पर देखिए तो रेडक्लिफ रेखा है, सर रेडक्लिफ के द्वारा इसे निर्धारित की गई थी, ठीक है। चलिए जर्मन और पोलैंड के बीच में देखिए, यूरोपियन कंट्रीज है दोनों, जर्मन और पोलैंड। यहां पर है हिंडनबर्ग लाइन, कौन सा है? Hindenburg line. नेक्स्ट है नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया, जापान के पास है नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया। तो ठीक है, चलिए, तो नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया जापान के पास है, आप सभी को पता है, चाइना के पास इसका लोकेशन है। तो ये कहाँ, इसके बीच में 38 पैरेलल लाइन। नेक्स्ट है जर्मनी और फ्रांस। तो जर्मनी पोलैंड का तो आपने जान लिया, हिंडनबर्ग उधर था, जर्मनी और फ्रांस इधर, फ्रांस इधर है, तो यहां पर है मैगी नॉट लाइन। ठीक है, जर्मनी और फ्रांस मिलके खाएंगे मैगी। ठीक है, नेक्स्ट है यहां पर देखिए, ये तो मैगी नॉट लाइन आपको बता दिया, 49 डिग्री लाइन, ये काट दीजिए, 49 डिग्री लाइन जो है कनाडा और यूएसए के बीच में। आप ऊपर जाओगे 90 डिग्री तक आप पहुंचोगे लैटिट्यूड में, तो 49 डिग्री आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट है मैन रहीम रेखा। ठीक है, तो मैन रहीम रेखा जो है रशिया और फिनलैंड के बीच में। दोस्तों ये सारी इंटरनेशनल बाउंड्रीज थी, इसे भी हमने यहाँ पे आज डिस्कस कर लिया। लगभग हमारा मिसलेनियस टॉपिक खत्म होने वाला है ल्यूसेंट का। अब हम पढ़ेंगे नेक्स्ट टॉपिक। तो दोस्तों 29 मार्च का जो करंट अफेयर्स है उसका मैं लेने वाला हूं आपका टेस्ट, तो तैयार हो जाइए। रेबीज रोग किसकी वजह से होता है? बैक्टीरिया, वायरस, पैरासाइट, फंगस। तो मैंने आपको बताया रेबीज रेबीज वायरस की वजह से होता है। वर्ल्ड रेबीज डे कब मनाया जाता है? हर साल 28 सितंबर को मनाया जाता है world rabies day. M T Vasudevan Nair का संबंध किस क्षेत्र से है? साहित्यकार हैं, लिटरेचर इनका फील्ड है। किस शहर की मेट्रो लाइन सबसे लंबी है? तो सबसे लंबी मेट्रो लाइन दिल्ली की है। मैन रहीम रेखा किन दो देशों के बीच में है? तो मैन रहीम जो रेखा है किन दो देशों के बीच में आपको देखने को मिलेगी? तो मैंने आपको बताया है रशिया और फिनलैंड के बीच में है। डॉन समाचार पत्र किस देश का समाचार पत्र? आप अपना आंसर कमेंट बॉक्स पे देते जाइए। ये भारत, भारत कह रहा हूं, ये पाकिस्तान का डॉन समाचार पत्र। डेली मिरर आपको बताया मैंने, तो डेली मिरर जो है लंदन इंग्लैंड में। सार्क का स्थापना कब किया गया था? 1985 में इसकी स्थापना हुई है। सार्क में टोटल देश कितने हैं? The right answer is 8। Kuno national park किस राज्य में है? कूनो नेशनल पार्क किस राज्य में है? मध्य प्रदेश में, श्योपुर में। ठीक है दोस्तों, पहचानो कौन सीरीज में ये जो कल इमेज थी रघुराम राजन जी की इमेज है। इनका जन्म भोपाल में हुआ था 1963 में। आप इनके बारे में पढ़ सकते हैं, आप स्क्रीनशॉट लेके पढ़ सकते हैं। इसके अलावा आपको पीडीएफ मिल जाएगी। और दयाल गोस्वामी और राकेश जहांगीर ने इनके बारे में लिखा है, आप पढ़ सकते हैं। पहचानो कौन सीरीज में आपको बताना ये इमेज किस महिला की है।
फेमस पर्सनालिटी है, आपको इनके बारे में लिखना है। आज का सवाल है, कौन सा देश ब्रिक्स न्यू डेवलपमेंट बैंक में शामिल हुआ? इसका उत्तर कमेंट बॉक्स पे देना है। काम की बात यह है कि इग्नू ने आपके लिए कुछ वैकेंसी रिलीज की है, ठीक है, आप इनकी साइट पे जाके चेक कर लेना। और ये जो वैकेंसी है फ्रेंड्स, इसका 22 मार्च से एप्लीकेशन स्टार्ट हो गया है और 20 अप्रैल तक इसका लास्ट डेट है। कुछ असिस्टेंट का जॉब है, आप देख लेना जा करके, मैं डेली आपको न्यूज़ तो देता रहता हूँ। 28 मार्च के जो विनर्स हैं वैष्णवी, रोहित, राकेश, शुभानंद, बरखा, आप लोगों ने Daily Current Affairs के क्विज में टॉप किया है। ये जो क्विज होता है हमारे Crazy GkTrick application पर है, यहीं पे आपको पीडीएफ, यहीं पे आपको आ, हमारा क्विज मिलता है। आपको एप्लीकेशन जैसे ही डाउनलोड करोगे तो ब्लू पट्टी देखिएगी, इसको क्लिक करना, वीडियो, पीडीएफ, क्विज सब कुछ एक जगह पर आपको मिल जाएगा। आप Daily Current Affairs की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम से भी, ये चैनल का नेम है, आप सर्च करके डाउनलोड कर लीजिएगा। आप हमें फॉलो कर लीजिएगा इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे, फेसबुक पे। और पहली बार चैनल पर आ रहे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो नहीं मिलता है आपको कभी तो आप केवल Raja Gupta भी लिखे, Raja Gupta current affairs लिखे और daily current affairs by Raja Gupta sir, तो आपको करंट अफेयर्स मिल जाएगा। शेयर करना मत भूलना दोस्तों, लाइक कर देना अगर आपको हमारा एफर्ट अच्छा लग रहा हो, और शेयर करना मत भूलना अपने दोस्तों को। और आप, सबसे अच्छी बात है कि हम दिन ब दिन बहुत तेज़ी से ग्रो हो रहे हैं क्योंकि आपने इसको पसंद किया है। और जो भी चीज़ आपको लगती है कि इसमें और अच्छी करी जा सकती है वो भी बताइएगा, क्योंकि ये क्लास आपकी है, ठीक है। तो फ्रेंड्स, कल सुबह छः बजे फिर मिलूंगा इसी जोश, इसी ऊर्जा के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।